तो दोस्तों यह सब थो में जानते हैं कि दया भावी शोव में किसी नहीं नहीं आ रहती तो जो नहीं जानते उन को बता देज प्лем करके एक बेटी होई थी जिसकी वह शो में लेकिन आप लोग यह नहीं जानते कि उनको इतना समय क्यों लग गया शो में वापशी करने के लिए तो दोस्तों दया भावी ने एक इंटर्विव में बोला था कि उनकी बेटी अभी बहुत चोटी है तो उसका ध्यान रखने के लिए उन्हें घर पर रहना पड़ता है तो इसलिए वह शोव में अभी ध्यान नहीं दे पारी वह सिर्फ एक ही जगा ध्यान लगा तक नहीं याद अपनी बेटी पर या शोव पर तो इसलिए उन्हें अपनी बेटी पर ध्यान देने का फैसला लिया और वह अपनी बेटी के साथ इसमय बिताने लगी जिसकी वरसे उन्होंने शोव में एंट्री नहीं की लेकिन अब दैभावी की बेटी थोड़ी बड़ी हो गई है जिसकी वरसे वह वापस शोव में एंट्री कर सकती है और यह सब तो आप जानते हैं कि दैभावी जल्दी शोव में वापस आने ही वाली है तो अब देखना ही है कि उनके वापस आने से शोव पर क्या असर पड़ता है वाकी उमीद तो है कि शोव पर अच्छा यह कि दैभावी में लीड है और दैभावी काफी पसंद की जाती है तारक मैता के वीवर्स के द्वारा तो दोस्तों आगया नहीं के लिए हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा शुक्रिया